Hello guys, welcome back to this video. तो इस वीडियो में गाइस हम बचे हुए अपने मेथड को स्पेसिफाई करेंगे जो कि हमारी है ऑल song फ्रेगमेंट क्लास के अंदर। तो पिछले वीडियो में हमने यहाँ तक की कोडिंग कर ली थी, तो अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहाँ से आप उस वीडियो को देख सकते हैं और यहाँ तक की प्रोग्रेस तक को फॉलो कर सकते हैं, जो कि हमारी application है music player app. अब सबसे पहले मैं यहाँ पे मेन एक्टिविटी के अंदर कुछ व्यूज़ को फेच करूंगा। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं कुछ वेरिएबल्स को डिक्लेयर करता हूँ एट the top, जो कि हमारे सारे व्यूज़ के वेरिएबल होंगे। यहाँ पे मैं स्पेसिफाई करता हूँ प्राइवेट, क्योंकि हमारे यहाँ पे सारे के सारे प्राइवेट होने वाले हैं। तो इमेज बटन यूज़ करेंगे क्योंकि हमने काफ़ी सारे इमेज बटन यूज़ किए हैं। तो image button then I M G, यहाँ पे मैं स्पेसिफाई करता हूँ बी टी एन, तो बी टी एन होगा, ये हमारा होगा प्ले पॉज। तो एक ही है, इसके अंदर हम सिर्फ ड्रॉबल को चेंज करते रहेंगे, तो इसीलिए यहाँ पे हमने I M G B T N play pause रखा है। Then I M G, इसके बाद मैं बी टी एन यहाँ पे स्पेसिफाई करता हूँ। Then आप यहाँ पे देखें तो बी टी एन फिर से capital B T N B T N and then इसके बाद यहाँ पे मैं इसको करता हूँ रिप्ले। तो रिप्ले करने के लिए song, जैसे कि आप उसको वापस से रिप्ले करना चाहते हो, then I M G फिर से यहाँ पे बी कैपिटल बी आपको स्पेसिफाई करना है। तो यहाँ पे मैं बी टी एन इसलिए स्पेसिफाई कर रहा हूँ ताकि इजीली मैं अगर कुछ समय बाद भी इस code को देखूँ, जैसे कि टू थ्री मंथ्स बाद भी, तो मुझे इजीली समझ में आ जाए ये code. तो यहाँ पे मैं इसको देता हूँ next and then I M G, और यहाँ पे फिर से मैं बी टी एन, और then ये होगा हमारा सेटिंग। ओके, तो ये हमारा हो जाएगा सेटिंग। इसके बाद कर देते हैं टर्मिनेट। इसके बाद हमारे को प्राइवेट एक करना है, जो कि होगा हमारा टैब layout, क्योंकि हमें टैब layout के भी आईडी को फेच करना होगा। Then एक और हमारे यहाँ पे प्राइवेट होगा जो कि होगा व्यू पेजर टाइप का, व्यू पेजर हमारा जो वेरिएबल है। उसके बाद फिर व्यू पेजर, इसके बाद सीक बार एक अलग तरीके का व्यू है, तो इसके लिए हमारे को सीक बार का चाहिए यहाँ पे सीक बार। इसके बाद आपको उसको कर देना है टर्मिनेट। एंड then यहाँ पे हम स्पेसिफाई करते हैं प्राइवेट, जो कि होंगे हमारे text view, text view and then इसके बाद टीवी जो कि होगा हमारा current current time, and then इसके बाद फिर से टीवी, क्योंकि जो हमारे दो टेक्स्ट व्यू हैं जो कि होगा टोटल टाइम, जो कि हमारे song का टोटल टाइम डिस्प्ले कराएगा। ओके, एंड then एक हमारे को यहाँ पे चाहिए वेरिएबल प्राइवेट, जो कि होगा हमारा मेन्यू। तो हमारे को अभी मेन्यू हमने क्रिएट नहीं किया, that is the reason कि अभी हमारे को लेकिन वेरिएबल्स में स्पेसिफाई कर देता हूँ। तो ये हमारे कुछ वेरिएबल्स हैं जो हम यूज करेंगे। अब यहाँ पे मैं कॉल करता हूँ एक मेथड जो कि होगा हमारा इनिट, not int, इस जाएगा इनिट, जो कि यूज होगा इनिशियलाइज करने के लिए व्यू के लिए। तो कर देते हैं टर्मिनेट। एंड आफ्टर that यहाँ पे ऑल्ट एंटर आपको प्रेस करना है, उस मेथड को आपको क्रिएट करना है इनसाइड the main activity. तो ये हमारा मेथड यहाँ पे आ चुका है। अब यहाँ पे हम एक एक करके सभी की आईडीज को इनिशियलाइज करते हैं, तो स्पेसिंग बनाते हैं। और then यहाँ पे सबसे पहले मैं स्पेसिफाई करता हूँ I M G, तो हमारा B T N next means B T N next find view by I D कर देते हैं, और ये होगा हमारा I M G B T N next, इसको कर दिया मैंने टर्मिनेट। और उसके बाद हम अपने बाकी ऐसे बटनों को भी आईडी स्पेसिफाई करते हैं। तो एक हमारा B T N preview means previous, इसको भी कर देते हैं। Then अब मैं थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करता हूँ क्योंकि आईडी हमें फेच करने हैं। Then आपको मैं एक बार स्क्रीन पॉज करके दिखा दूंगा कि क्या क्या मैंने आईडीज फेच करी हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमने पांचों ही इमेज बटन्स की आईडीज को फेच कर दिया। अब सिमिलरली हमारे को अपने टेक्स्ट की भी आईडीज को फेच करना है। तो यहाँ पर मैं स्पेसिफाई करता हूँ T V current time, then इसको हम फेच करके then मैं दोबारा से वीडियो को कंटिन्यू करता हूँ। एंड then यहाँ पे हम अपने फ्लोटिंग एक्शन बटन की भी आईडी को फेच कर देते हैं। तो यहाँ पर मैं स्पेसिफाई करता हूँ floating action button, action button is equal to, then इसके बाद इसका वेरिएबल क्रिएट करना है। तो यहाँ पे मैं इसको रिफ्रेश layout दे देता हूँ नाम, refresh songs is equal to, and then कर देते हैं find by I D I D, and then यहाँ पे हम स्पेसिफाई कर देंगे बी टी एन रिफ्रेश, जो कि हमारे फ्लोटिंग एक्शन बटन की आईडी है। ओके, एंड then इसके बाद सीक बार कंट्रोलर, इसकी हमें आईडी स्पेसिफाई करनी है। इसकी हमने शायद सीक बार कंट्रोलर ही आईडी स्पेसिफाई कर रखी है। जनाब हम यहाँ पे टूल बार के भी आईडी स्पेसिफाई कर लेते हैं, क्योंकि टूल बार के अंदर हम कस्टम कुछ एलिमेंट्स को प्लेस करेंगे। तो अभी हमारे अपना मेन्यू क्रिएट नहीं किया तो वो भी हमें क्रिएट करना होगा। तो टूल बार, then यहाँ पे हम find by I D call करते हैं और यहाँ पे हम स्पेसिफाई कर देते हैं टूल बार the I D जो कि हमने स्पेसिफाई कर रखी है। तो क्रॉस चेक करते हैं कि टूल बार ही आईडी है, बिल्कुल टूल बार ही हमने आईडी स्पेसिफाई कर रखी है। अब यहाँ तक अपने मेन एक्टिविटी के code को खत्म करते हैं। अब जो बाकी code है वो हम बाद में करेंगे। अभी तक हमने अपनी सारे व्यूज को फेच कर लिया। तो यहाँ पे मैं मेन एक्टिविटी के code को बंद करता हूँ। वापस आते हैं हमारे song फ्रेगमेंट के अंदर, जो कि हमारा ऑल song फ्रेगमेंट। तो यहाँ पे हमारे को कुछ अभी मेथड्स को स्पेसिफाई करना है। तो यहाँ पे हम स्पेसिंग बनाते हैं और कुछ मेथड्स हमें हमारे को यहाँ पे क्रिएट करने हैं। तो जो पहला मेथड होगा वो होगा हमारा क्वेरी टेक्स्ट वाला। तो इसकी जो रिटर्न टाइप है वो song अडेप्टर टाइप की होगी। और then यहाँ पे मैं इसको देता हूँ on query, on query text change, and इसके बाद इसकी स्टार्ट करते हैं बॉडी। तो कुछ इस तरीके का होने वाला है। Then इसके बाद हम यहाँ पे स्पेसिफाई करेंगे स्ट्रिंग। तो ये हमारे को यहाँ पे स्ट्रिंग हमें स्पेसिफाई करना है, स्ट्रिंग एंड then text. तो ये एक्चुअली में टेक्स्ट रिटर्न करेगा। तो यहाँ पे हम एंड the and बाद में इसके अंदर न्यू song अडेप्टर रिटर्न कराएंगे। Then यहाँ पे हम यूज करते हैं create database parse dot query text, इसका कर देते हैं टर्मिनेट। एंड आफ्टर that हम यहाँ पे फॉर ईच लूप यूज करेंगे और यहाँ पे हम स्पेसिफाई करेंगे सॉन्ग्स लिस्ट। तो यहाँ पे song सब्जेक्ट मैंने बना दिया है, जो भी सॉन्ग्स हैं। Then यहाँ पे यूज करेंगे कॉलन, then songs list, जो भी एलिमेंट हमारी song लिस्ट में वो हम सॉन्ग्स के अंदर लेके आएंगे। एंड then यहाँ पे हम यूज करेंगे string, this is our string, and then here we to specify the title, title is equal to, and then यहाँ पे हम स्पेसिफाई कर देंगे सॉन्ग्स डॉट, और यहाँ पे यूज करेंगे गेट टाइटल। तो टाइटल को हम गेट करें जो कि गेटर है। Then to lower case, lower case में कन्वर्ट कर दिया। एंड then इसके बाद यहाँ पे चेक करेंगे if title dot हमारा जो कंटेन्स टेक्स्ट, उसके अंदर जो टेक्स्ट है क्या वो कंटेन्स है, टेक्स्ट ही है ना उसके अंदर, तो उसको हम चेक कर रहे हैं कि क्या जो टाइटल उसके अंदर टेक्स्ट ही है, अदरवाइज कभी कभार नल कैरेक्टर वैल्यूज भी आ जाती है, स्पेशल सिंबल्स भी आ जाते हैं, तो इसलिए हम चेक कर रहे हैं। Then यहाँ पे हम यूज करेंगे न्यू लिस्ट के अंदर अब हम उस एलिमेंट्स को ऐड करेंगे, तो ऐड एंड then यहाँ पे हम स्पेसिफाई कर देंगे सॉन्ग्स। ओके, तो ये हमारा एक्चुअली में हम न्यू लिस्ट के अंदर डेटा को ऐड करने का हमने मेथड स्पेसिफाई कर रखा है। तो रिटर्न, क्योंकि हमारे को अडेप्टर को भी सेम ही यही कंसेप्ट भेजना है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसी हमारे जो layout है इसके ऊपर हम फेवरेट आइकन प्लेस करेंगे, जब उस पर हम क्लिक करेंगे तो हम चाहते हैं कि जो song है करंटली वो एक्चुअली में ऐड हो जाए हमारी न्यू लिस्ट के अंदर, वो हमारी फिर बाद में as a favourite fragment list के अंदर हम उसे डिस्प्ले कराएंगे, यानी फेवरेट फ्रेगमेंट के अंदर डिस्प्ले कराएंगे। तो song अडेप्टर को हम पास कर देंगे get context, then comma, यहाँ पे हम स्पेसिफाई कर देंगे कॉमा एंड then यहाँ पे हम पास कर देंगे ये जो न्यू लिस्ट है, ताकि जो हमारा अडेप्टर है वो लिस्ट को ड्रॉ कर सकें। एंड then अगर आप यहाँ पे अभी देखो तो मैं एरर दे रहा है, the reason for the expected three arguments but found two. तो एक बार हम अपने song अडेप्टर पे जाते हैं और यहाँ पे हमारा जो song अडेप्टर है इसके अंदर यहाँ पे हमने तीन आर्गुमेंट स्पेसिफाई कर रखे हैं। तो यहाँ पे हमसे शायद से गलती हुई है, तो यहाँ पे हमारे को उसको चेंज करना होगा। तो यहाँ पे हमारे को जो इंट रिसोर्स है ये हमें स्पेसिफाई नहीं करना, तो इसको यहाँ से हटा देते हैं और सिर्फ हमें दो ही आर्गुमेंट स्पेसिफाई करने हैं। और then वापस आते हैं ओल्ड song फ्रेगमेंट में। Then आप देख सकते हैं जो एरर है वो जा चुका है। इसके बाद हम यहाँ पे हमारे को एक और मेथड क्रिएट करना है जो कि होगा पब्लिक टाइप का ही, इसकी होगी रिटर्न टाइप वॉइड, जो कि होगा get music music and then आपको उसकी बॉडी स्टार्ट करनी है एंड then angular brackets और then यहाँ पे आपको स्पेसिफाई करना है यूरी यूरी एंड then यहाँ पे आपको यूज करना song यूरी। Then आपको यहाँ पे ऑल्ट एंटर प्रेस करना है क्योंकि पैकेज इंपोर्ट नहीं हुआ, is equal to and then यहाँ पे आपको स्पेसिफाई करना है मीडिया। तो ये एक्चुअली हम मीडिया जो कि स्टोर है उसका यूज कर रहे हैं, तो मीडिया हम यहाँ पे स्पेसिफाई करते हैं मीडिया स्टोर डॉट वीडियो। तो यहाँ पे वीडियो डॉट मीडिया नहीं यूज करना, हमारे को यहाँ पे ऑडियो डॉट मीडिया यूज करना है क्योंकि हम एक audio player डेवलप कर रहे हैं ना कि video player. Dot external content U R I, जो भी एक्सटर्नल कंटेंट है वो हमारे को चाहिए। Then इसके बाद हम यहाँ पे यूज करेंगे कर्सर का ऑब्जेक्ट, क्योंकि आपको डेटाबेस से वैल्यूज को फैच करना है तो उसके लिए हम कर्सर का ही यूज करते हैं, जो कि एसक्यूएलाइट का हमारा मेन कंसेप्ट है। तो कर्सर is equal to और यहाँ पे हम स्पेसिफाई करते हैं इक्वल टू एंड then यहाँ पे यूज करेंगे कंटेंट रिजॉल्वर डॉट क्वेरी, और क्वेरी के अंदर हम यहाँ पे सबसे पहले हमारे को song यूआरआई पास करना है, then जो नेक्स्ट वैल्यू वो नल, then इसके बाद फिर से नल, then आप देख सकते हो क्वेरी आर्क्स भी मैंने नल स्पेसिफाई कर दिया, प्रोजेक्शन वो भी नल है हमारा, एंड then इसके बाद फिर से हमारे को यहाँ पे चार बार नल स्पेसिफाई करना है, एक और हमारे को यहाँ पे नल वैल्यू स्पेसिफाई करनी है। Then आप देख सकते हो फाइनली ये हो चुका है कंप्लीट code. Now guys अब यहाँ पे हमारे को कंपैरिजन करना होगा कि हमारा जो कर्सर है क्या वो नल है या नहीं है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले स्पेसिफाई करते हैं song cursor is not equal to null, तो हमारे को चेक करना है वो नल ना हो। एंड then हमारे को यहाँ पे एंड ऑपरेटर स्पेसिफाई करना है, लॉजिकल एंड ऑपरेटर, और then song cursor हमारे को चेक करना है song cursor dot move to first, कि जो हमारा कर्सर है क्या वो मूव हुआ है फर्स्ट की नहीं। तो पहले केस में तो ये पर्टिकुलर कंडीशन एग्जीक्यूट होगी नहीं, तो यहाँ पे अभी आपको बताता हूँ कि क्यों एग्जीक्यूट नहीं होगी। इसके बाद हमारे को यहाँ पे do while loop use करनी होगी। तो यहाँ पे मैं यूज करता हूँ वाइल लूप। तो यहाँ पे हम अपने कर्सर को एक्चुअली में आगे करेंगे song cursor dot move to first. तो ये पर्टिकुलर जो स्टेटमेंट है वो एक्चुअली में कर्सर को मूव करेगी फर्स्ट। तो पहली बार तो if condition execute ही नहीं होगी। तो ये जो पर्टिकुलर हमारी वाइल लूप है ये एक्चुअली में कर्सर को मूव करेगी। एंड then इसके बाद हम यहाँ पे वैल्यूज को चेक करेंगे। तो यहाँ पे अब हम स्पेसिफाई करते हैं इंटीजर, कुछ लोकल वेरिएबल हमें डिफाइन करने हैं। तो एक होगा हमारा song title is equal to and then यहाँ पे आपको स्पेसिफाई करना song कर्सर डॉट, और यहाँ पे आप यूज करोगे गेट कॉलम इंडेक्स, तो get column index and then यहाँ पे आपको यूज करोगे मीडिया, तो media store audio dot media, then यहाँ पे आपको चाहिए टाइटल, तो डॉट आप स्पेसिफाई करोगे, टाइटल यहाँ पे आप स्पेसिफाई करोगे, then terminate then duplicate करेंगे, और then यहाँ पे अब हम यूज करेंगे song टाइटल की जगह, तो यहाँ पे टाइटल हो गया, इसका मैंने यहाँ पे टाइटल के पहले में मिस्टेक कर दिया, song टाइटल, और then यहाँ पे जो होगा हमारा ये होगा हमारा song आर्टिस्ट, तो song आर्टिस्ट आप ले सकते हो, और यहाँ पे हम ले लेते हैं song पाथ, तो हो गया हमारा song पाथ। और यहाँ पे हम आर्टिस्ट स्पेसिफाई कर देंगे, तो हमारा होगा song आर्टिस्ट। और then यहाँ पे हम स्पेसिफाई कर देंगे डेटा, तो ये हमारा आ गया डेटा। ओके, तो हमने यहाँ पे डेटा स्पेसिफाई कर दिया। और then अब हम अपने डू के अंदर कंटेंट को स्पेसिफाई करेंगे। तो ये हमारा song लिस्ट, तो यहाँ पे हम डेटा को ऐड करेंगे। तो सेट आर्गुमेंट नहीं, हमारे को song लिस्ट करना है। तो यहाँ पे android studio फोर पॉइंट के अपने खुद के कुछ शॉर्टकट चल रहे हैं। तो song list dot add and then यहाँ पे हम यूज करेंगे न्यू सॉन्ग्स लिस्ट, और then यहाँ पे हम यूज करेंगे song कर्सर का ऑब्जेक्ट डॉट गेट स्ट्रिंग, और then यहाँ पे हम पास कर देंगे song टाइटल। यहाँ पे song यूरी नहीं पास करना, song टाइटल। और ये अपने आप ही चीज़ों को कुछ हम कर रहे हैं, कर कुछ रहे हैं। तो यहाँ पे एक्चुअली यहाँ पे आप स्पेसिफाई करते हैं कोमा। सबसे पहले बाहर टर्मिनेटर लगा देते हैं पूरी स्टेटमेंट के, ताकि एक एरर जाए, और then यहाँ पे आप कॉमा स्पेसिफाई करोगे। इसके बाद अगर आप देखें तो song लिस्ट का जो हमारा कंस्ट्रक्टर है उसको तीन पैरामीटर की जरूरत है, तो वो हम यहाँ पे स्पेसिफाई करेंगे। तो सब टाइटल जो होता है वो हमारा आर्टिस्ट का नेम है जो कि हम यूज कर रहे हैं। यहाँ पे हम फिर से यूज करेंगे song कर्सर डॉट, और यहाँ पे हम यूज करेंगे गेट स्ट्रिंग फिर से, और then यहाँ पे आप पास कर दोगे हमारा जो song आर्टिस्ट। चलिए यहाँ पे song आर्टिस्ट कॉपी नहीं हो रहा, तो वापस इसको स्पेसिफाई करते हैं। और यहाँ पे एक्चुअली में यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है। तो यहाँ पे अभी गाइस हमारा जो song टाइटल है ये वाला हमें यहाँ पे स्पेसिफाई करना है, वहाँ पे song लिस्ट आ गई है। The reason for that कि ये अभी मैं पूरा टाइप करता हूँ, then आपको बताता हूँ कि एरर क्यों आ रहा है ये। तो यहाँ पे ये खत्म हो गया, ये हमारा पर्टिकुलर पैरामीटर। और इसके बाद यहाँ पे एक और पैरामीटर स्पेसिफाई करते हैं, कॉमा स्पेसिफाई करते हैं, then फिर से song cursor dot get string, and then यहाँ पे हमारे को चाहिए ये वैल्यू जो कि है song पाथ। तो पाथ हमें यहाँ पे प्रोवाइड करना है। और the reason for that ये एरर आ रहा है, ये इसलिए आ रहा है क्योंकि हमारे को इसको if block के अंदर रखना है। तो मैंने यहाँ पे जो do while loop है ये बाहर कर दिया है, that is the reason. तो यहाँ पे मैं वापस इसको if block के अंदर करता हूँ, then आप देख सकते हो अब यहाँ से एरर जा चुका है। तो जो लोकल और ग्लोबल का स्कोप था उसका प्रॉब्लम आ रहा था। एंड then इसके बाद यहाँ पे हम अपने song कर्सर को भी क्लोज कर देते हैं, तो song कर्सर डॉट क्लोज। तो यहाँ पे फाइनली हमारी यहाँ पे कोडिंग हो चुकी है done for the get music method. इसके बाद हमारे को एक और मेथड क्रिएट करना है जो कि एक्चुअल में हमारा कंटेंट सेट करेगा इनसाइड the main activity, जिसके थ्रू हम डेटा भेजेंगे। तो ये होगा हमारा पब्लिक मेथड, क्योंकि हमारे को उसको एक्सपोज करना है आउटसाइड the main activity. तो सेट कंटेंट यहाँ पे इस मेथड का नाम मैं दे देता हूँ, not context is going to set content. तो ये मेथड कोई पैरामीटर एक्सपेक्ट नहीं करेगा, तो बुलियन। एंड then यहाँ पे आपको यूज करना है सर्च, यहाँ पे हम यूज करेंगे search list is equal to false, then कर देते हैं इसको टर्मिनेट। एंड then यहाँ पे आप यूज करोगे सॉन्ग्स लिस्ट, तो songs list is equal to new, यहाँ पे हम यूज करेंगे एरे लिस्ट, तो ये हमारा है एरे लिस्ट। आफ्टर that इसको टर्मिनेट करना है। Then के बाद जो न्यू लिस्ट है उसके भी हमारे को, तो यहाँ पे न्यू लिस्ट जो हमारा वेरिएबल है वो यूज करेंगे इंस्टेड ऑफ न्यू ऑपरेटर, इसको भी हम मेमोरी एलोकेट कर देंगे एरे लिस्ट, और then इसके बाद कर देते हैं टर्मिनेट। Then इसके बाद यहाँ पे हम कॉल करेंगे गेट म्यूजिक मेथड, तो यहाँ पे कॉल करते हैं get music, and then after that यहाँ पे हम स्पेसिफाई करेंगे हमारा song अडेप्टर का ऑब्जेक्ट, तो song अडेप्टर, ये रहा हमारा song adapter. After that adapter is equal to and then यहाँ पे हम यूज करेंगे न्यू, और ये हुआ हमारा song adapter again song adapter. Then सबसे पहले गेट कंटेक्स्ट आपको भेजना है, तो यहाँ से गेट करेंगे कंटेक्स्ट, जो कि हमारा क्योंकि हम फ्रेगमेंट के अंदर हैं इसलिए हम यहाँ पे गेट कंटेक्स्ट मेथड को स्पेसिफाई कर रहे हैं। जब भी हमें कंटेक्स्ट भेजना होता है, अगर हम एक्टिविटी के अंदर तो गेट application कंटेक्स्ट यूज करते हैं और कई केसेस में हम दिस भी यूज करते हैं। हम चेक करेंगे not create parse is equal to, तो डॉट करेंगे यहाँ पे क्वेरी टेक्स्ट और यहाँ पे हम चेक करेंगे is dot equals to empty, तो क्या वो इक्वल के एम्प्टी तो नहीं है। पैरामीटर स्पेसिफाई किया, तो कंडीशन स्पेसिफाई कर दी मैंने यहाँ पे। Then अब हम यहाँ पे अडेप्टर के अंदर मेथड को कॉल करेंगे अडेप्टर डॉट, तो यहाँ पे हम यूज करेंगे लाइक जो हमारा ऑब्जेक्ट है, अब अडेप्टर को इक्वल कर दें हम क्वेरी टेक्स्ट मेथड के। अब ये on query text change method के इक्वल इसलिए हो गया क्योंकि इसकी जो रिटर्न टाइप है वो भी अडेप्टर टाइप ही है, मीन song अडेप्टर टाइप की रिटर्न टाइप है दोनों की। Then adapter then notify data set change, तो ये हमारे को चेंज करने के लिए अडेप्टर को भी नोटिफाई करना है, क्योंकि यहाँ पे हम एक्चुअली कर क्या रहे हैं, हम यहाँ पे जो नई लिस्ट है वो क्रिएट करने के लिए हम सर्च करें। Then यहाँ पे सर्च लिस्ट भी हमारे को यूज करनी है, तो ये जो हमारी सर्च लिस्ट होती है इसको भी हमें ट्रू करना है, क्योंकि हमारे को लिस्ट फंक्शनलिटी के अंदर सर्च, क्योंकि हमारे को अपनी music player के अंदर सर्च फंक्शनलिटी भी इनेबल करनी है। Then इसके बाद फिर से बॉडी स्टार्ट करते हैं, और अगर ये हम एंटर नहीं करें तो एल्स ब्लॉक में हम इसे कर देते हैं फॉल्स। ओके, तो सर्च की फंक्शनलिटी हम एल्स में कर रहे हैं फॉल्स। Then इसके बाद फिर से क्रिएट डेटा पार्स, तो डेटा पार्स इसलिए क्रिएट कर रहे हैं ताकि हम अपनी जो फेवरेट है जो music player की फंक्शनलिटी उसे इनेबल कर सकें। That is the reason ये सारी मेहनत हम उसके लिए कर रहे हैं। song लिस्ट एंड then यहाँ पे हम स्पेसिफाई कर देंगे डॉट साइज, song लिस्ट के हम डेटा का साइज गेट कर रहे हैं। Then इसके बाद हम सेट कर देंगे लिस्ट व्यू पे अडेप्टर, तो यहाँ पे हम सेट करेंगे अडेप्टर जो कि हम फाइनली हमारा काम होता है मेन अडेप्टर मैंने यहाँ पे सेट कर दिया है। एंड आफ्टर that guys अब जो फाइनल हमारा बुलियन वेरिएबल है एक और फाइनल बुलियन वेरिएबल, तो यहाँ पे हम फाइनल सर्च रिजल्ट जो हमारे को रिटर्न करनी होगी, final search list is equal to हमें कर देंगे अपनी सर्च लिस्ट के इक्वल। तो ये हमारी फाइनली हो चुकी है coding complete inside this particular method. तो ये एक्चुअली में वॉइड मेथड है और यहाँ पे हमारे को आइटम क्लिक लिसनर लगाना पड़ेगा, तो वो हम बाद में लगाएंगे सेट आइटम क्लिक लिसनर। तो यहाँ पे हमें आइटम क्लिक लिसनर भी लगाना होगा, listener so that we can play the so that we can play the music so that we can play music. तो वो हम बाद में करेंगे हमारे आने वाले नेक्स्ट वीडियो में। So that's it for this video guys. अब नेक्स्ट वीडियो से हम स्टार्ट करेंगे व्यू पेजर अडेप्टर को क्रिएट करना और then coding को स्टार्ट करेंगे हमारे मेन एक्टिविटी के अंदर। मीन्स जो हमारा मेन एक्टिविटी है जो कि हमारा layout है, जब हम टैप वगैरह करें तो हमारा जो म्यूजिक है वो प्ले हो। तो सबसे पहले हम व्यू पेजर पे काम स्टार्ट करेंगे, then उसके बाद हम फाइनल अपना आगे प्रोसेस code स्टार्ट करेंगे। So thank you for watching I see you in the next video.